अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज हमारा टॉपिक है Mendel's laws of inheritance. Mendel कौन था? Mendel हम मैंने आपको पहले भी जब हमने ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो मैंने आपको बताया था कि Mendel ऑस्ट्रिया का रहने वाला एक पादरी था, ठीक है, मंक जिसको हम बोलते हैं। तो उसने हमें जेनेटिक की बेस प्रोवाइड की थी, इसने हमें जीन्स के बारे में बताया और ये बताया कि हमारी बॉडी में जो स्पेशल फैक्टर्स हैं जो खसूसियात को ट्रांसफ़र करते हैं from one generation to the another generation, तो वो Gregor Mendel ही थे जिन्होंने हमें जीन्स के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की थी, ठीक है। ये ऑस्ट्रिया के रहने वाले थे, इसीलिए इनको फादर ऑफ genetics भी कहा जाता है। तो इन्होंने दो लॉज पेश किए थे और उन्हीं लॉज को हमने फिर Mendel के नेम के साथ ही एसोसिएट कर दिया, जैसे Mendel's law of segregation and Mendel's law of independent assortment. तो इस इस वीडियो में हम सिर्फ एक मॉडल को एक्सप्लेन करेंगे, Mendel's laws of experiment. इससे पहले थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन के इंफॉर्मेशन क्या है कि Mendel ने एक्सपेरिमेंट किसके ऊपर किया था। Mendel ने pea प्लांट को सिलेक्ट किया था और pea प्लांट को उसने क्यों सिलेक्ट किया, Mendel ने हमें ये भी एक्सप्लेन किया कि मैंने pea प्लांट को क्यों चूज़ किया, ठीक है। उसने pea प्लांट को चूज़ किया था क्योंकि pea प्लांट के अंदर डिफरेंट ट्रेट्स थी, number of different traits exist करती थी, जैसे कि और उसके कंट्रास्टिंग ट्रेट्स थे। एक तो डिफरेंट ट्रेट्स थी, यानी pea प्लांट के अंदर number of traits, number of खसूसियात आपको मिलेंगी, जैसे मैं अभी आपको बताती हूँ। और फिर हर खसूसियत के कंट्रास्टिंग ट्रेट्स भी थे, जैसे कि सीड शेप है, सीड शेप हमारे पास क्या है, सीड शेप एक ट्रेट है। उसने कहा कि different number of different traits हैं, नंबर ऑफ डिफरेंट ट्रेट्स में से सीड शेप जो है, सीड शेप है, सीड कलर है, flower color है, पोड शेप है, pod colour, flower position, stem length, ये सारी जो ट्रेट्स थी ये हमें एक प्लांट में मिलती थी। और वो कौन सा प्लांट था, pea प्लांट था। और उसके साथ फिर कंट्रास्टिंग ट्रेट्स भी थी, जैसे कि सीड शेप है तो सीड शेप हमारे पास या तो राउंड हो सकती है या फिर रिंकल हो सकती है, इस तरह बिल्कुल राउंड या फिर रिंकल, ठीक है। इसी तरह सीड कलर है तो सीड कलर भी हमारे पास दो हो सकते हैं, या फिर ग्रीन हो सकता है या फिर येलो हो सकता है, ठीक है। ग्रीन सीड कलर भी हो सकता है और येलो सीड कलर भी हो सकता है। इसी तरह पहले तो उसने देखा कि डिफरेंट ट्रेट्स मुझे एक ही प्लांट में मिल रही हैं। दूसरा उस, उसको क्या नज़र आ रहा था, कंट्रास्टिंग ट्रेट्स, यानी हर ट्रेट्स के कंट्रास्ट में पेयर्स भी बन रहे थे। सीड शेप है तो दो हैं, इसी तरह सीड कलर है तो वो भी दो हैं, flower color है तो वो भी उसको दो दो, मतलब उसको कंट्रास्टिंग ट्रेट्स मिले इसमें।
तीसरी उसकी खसूसियत क्या थी कि वो सेल्फ फर्टिलाइज भी कर सकता था और क्रॉस fertilization भी हो सकती थी। सेल्फ fertilization क्या होती है? जिसमें प्लांट का अपना ही जो प्लांट में मेल और फीमेल पार्ट्स होते हैं ना, तो एंथर स्टिग्मा के ऊपर एक ही प्लांट का ट्रांसफ़र होता है, तो वो fertilization हमारे पास सेल्फ fertilization कहलाती है। और दूसरी fertilization क्या होती है कि दूसरे फ्लावर का एंथर आके किसी दूसरे प्लांट के स्टिग्मा पे अटैच होता है और वो fertilization क्रॉस fertilization कहलाती है। तो इस प्लांट की तीसरी खसूसियत बड़ी क्या थी कि ये सेल्फ fertilization की तरफ भी जा सकता था और क्रॉस fertilization की तरफ भी। Short but fast life cycle, और इसका जो लाइफ साइकिल यानी स्पैन था इस इस प्लांट का, ये बहुत जल्दी ग्रो करता था और बहुत टाइम में ग्रो कर जाता था, ठीक है। इसने एक जनरेशन ग्रो करानी है तो ऐसा नहीं है कि इसको सिक्स मंथ्स वेट करना पड़ेगा, ठीक है। इसकी शॉर्ट भी थी और फास्ट लाइफ साइकिल की भी थी। तो फिर हमें Mendel ने बताया कि अगर आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं किसी भी genetics के ऊपर, तो आप जिस ऑर्गेनिज्म को चूज़ करेंगे उसके अंदर ये चार खसूसियात होनी मस्ट है, ठीक है। तो सिर्फ Mendel को इस pea plant को चूज़ करने की वजह से सक्सेस नहीं मिली थी, ठीक है। Mendel success succeeded in his experiment not because only choosing the right plant but also he analyzed the data by using the principle of statistics. उसने जितने भी इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए इस प्लांट के ऊपर, फिर उनके रिजल्ट को एनालाइज किया बाय स्टैटिस्टिक्स प्रिंसिपल को यूज़ करते हुए, ठीक है। तो ये हमें इस Mendel लॉ से पहले थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन दी हुई है कि उसने प्लांट कौन सा चूज़ किया और क्यों चूज़ किया, ठीक है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो Mendel law of segregation पे है। Mendel law of segregation क्या है? Mendel law of segregation में सेग्रीगेट का मतलब होता है सेपरेट, ठीक है। सेपरेट से निकला हुआ वर्ड है segregation. सेपरेट का मतलब क्या होता है? अलग अलग हो जाना। तो इसमें हम देखेंगे कि Mendel ने इस लॉ को segregation का नेम क्यों दिया था। Mendel ने सबसे पहले एक क्रॉस लिया, ठीक है, एक प्लांट लिया, सिर्फ एक trait ली उसने, उसने सिर्फ सीड शेप ली या सीड कलर, सिर्फ एक trait ली, ठीक है। और उसके कंट्रास्टिंग मैंने कल आपको बताया था ना कि क्रोमोसोम्स जो हैं वो pairs की फॉर्म में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में ये चीज़ एक्सप्लेन की थी कि जो क्रोमोसोम्स हैं वो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं। होमोलोगस क्रोमोसोम्स का पेयर होता है, यानी दो एक जैसे क्रोमोसोम्स एक इंडिविजुअल में प्रेजेंट होते हैं पेयर की फॉर्म में, ठीक है। इसी तरह मैंने आपको जीन्स बताई थी कि जीन्स जो हैं वो एक ही trait को कंट्रोल करती हैं, लेकिन जीन्स की अल्टरनेट फॉर्म भी हो सकती है। फॉर एग्जांपल राउंड के लिए मेरे पास कैपिटल आर है और रिंकल के लिए मेरे पास स्मॉल आर है, है दोनों सीड शेप को कंट्रोल कर रही हैं, ठीक है। मेरे पास जीन क्या है? सीड शेप है, सीड शेप सीड शेप मेरे पास क्या है, जीन्स है, ये जो सीड शेप को कंट्रोल कर रही है। अब सीड के आगे से कितनी शेप्स हैं ये उसकी एलील कहलाती हैं, ठीक है। अल्टरनेट फॉर्म होती है उसकी, capital R and small R. ये हमारे पास क्या है, these are the alleles of one gene. तो ये हमारे पास एलील्स कहलाएंगी। सीड शेप हमारे पास सबसे पहले उसने एक, एक ट्रेट को लिया और उसको कंट्रास्ट, सॉरी क्रॉस करवाया, ठीक है। He cross two plants having one contrasting traits. उसने दो प्लांट लिए लेकिन ट्रेट एक ही ली, उसने सीड शेप को स्टडी किया। सबसे पहले सीड शेप को क्रॉस करवाया। देखिए mono mean one, mono hybrid cross mean जिसमें एक ट्रेट को हम लेकर स्टडी करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर राइट करते हैं, सबसे पहले उसने सीड शेप को डिस्कस किया, उसने होमोलोगस, अ, वो लिया, होमोजाइगस कंडीशन ली, राउंड की भी और रिंकल्ड की भी। मैंने आपको कल होमोजाइगस के बारे में भी बताया था। होमो, होमोजाइगस, होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस दो कंडीशंस थी। ये दो कंडीशंस हमने पढ़ी थी कि जब एक जीन की दोनों alleles एक जैसी होंगी। फॉर एग्जांपल अगर हम राउंड की बात करें तो दोनों जीन्स जो हैं वो राउंड हों, ठीक है, आर आर कैपिटल आर हों। और अगर हम स्मॉल आर रिंकल्ड की बात करें तो दोनों जीन्स जो हैं वो उनकी alleles एक जैसी हों। तो ये कौन सी कंडीशन है, homo, homo mean same. Hetero कंडे-, हेटेरोजाइगस कंडीशन कौन सी है, जब हमारे पास जीन तो एक ही है लेकिन उसकी अल्टरनेट फॉर्म्स हैं, दोनों अलग-अलग उसकी फॉर्म्स एग्जिस्ट करती हैं, तो ये हेटेरोजाइगस कंडीशन कहलाती है। सबसे पहले Mendel ने क्या किया कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस करवाया सीड शेप को लेकर, ठीक है। सीड शेप हमारे पास क्या है, या तो राउंड है या फिर रिंकल्ड है, यानी जो मटर का दाना है वो या तो गोल होगा या फिर उसके ऊपर रिंकल्ड होंगे, वो पूरा गोल नहीं होगा। तो उसने, अ, होमोजाइगस दोनों प्लांट्स लिए, homozygous for example homozygous male plant और होमोजाइगस, अ, राउंड और रिंकल्ड, दोनों जो प्लांट लिए उसने होमोजाइगस कंडीशन में से लिए, हेटेरोजाइगस कंडीशन में से नहीं लिए, ठीक है। इन दोनों को आपस में क्रॉस करवाया, ठीक है। इन दोनों को अगर हम आपस में क्रॉस करवाएं तो हमारे पास क्या आता है, देखें capital R small R, capital R small R, capital R small R, capital R small R. हमारे पास फोर्थ फर्स्ट जनरेशन में फोर्थ प्लांट इससे प्रोड्यूस हुए, ठीक है। और चारों के चारों जो प्लांट्स हमने इनसे प्रोड्यूस करवाए हैं, ये हमारे पास पी वन जनरेशन कौन सी होती है, पेरेंटल जनरेशन। अब इससे जो offsprings मेरे पास ये वाले प्रोड्यूस हुए हैं, ये कौन से कहलाएंगे, first filial generation, F one generation कहलाएगी। इसको हम एफ वन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो सारे के सारे हमारे पास क्या थे, ऑल आर राउंड। तो Mendel ने हमें क्या बताया कि जो राउंड और रिंकल्ड में हमने कल टू टर्म्स और भी एक्सप्लेन की थी और उसमें मैंने आपको, अ, दो टर्म्स हमने पढ़ी थी, dominant, dominant and recessive, recessive trait. Dominant trait कौन सी थी? जो गालिब आ जाती थी, जो दूसरे के इफेक्ट को शो नहीं करने देती थी, इसके पास स्ट्रॉन्ग एबिलिटी होती है। तो देखिए जो एफ वन जनरेशन में हमारे पास प्लांट्स प्रोड्यूस हुए हैं हेट्रोजाइगस कंडीशन, लेकिन सबके सब क्या हैं, राउंड हैं। तो Mendel ने हमें क्या बताया कि जो राउंड वाला प्लांट था, राउंड वाली जो alleles हैं या जो राउंड वाली जीन्स हैं वो डोमिनेंट हैं और रिसेसिव क्या है, रिंकल्ड वाली। तो क्योंकि सारे प्लांट्स हमारे पास क्या प्रोड्यूस हुए हैं, राउंड प्रोड्यूस हुए हैं, इसलिए एफ वन जनरेशन में हमारे पास क्या है, all are round. But the, but Mendel is saying that round, round genes are the dominant genes, ठीक है। राउंड जो जीन्स हैं या राउंड alleles जो हैं वो डोमिनेंट हैं और आर जो हैं वो रिसेसिव हैं। उसके बाद Mendel ने एफ वन जनरेशन को एफ वन के साथ ही क्रॉस करवाया, ठीक है। एफ वन हमारे पास सारे क्या हैं, capital R small R, capital R small R, इसको हमने आपस में ही सेल्फ क्रॉस करवा दिया, ठीक है। ये तो हमारे पास हुआ था ना क्रॉस fertilization, हमने प्योर राउंड लिया, प्योर रिंकल्ड लिया, ठीक है, होमोजाइगस हमने दोनों लिए, और हमसे जो सारे प्रोड्यूस फर्स्ट एफ फीलियल जनरेशन में हमारे पास प्रोड्यूस हुए हैं वो सबके सब राउंड हैं बट हेट्रोजाइगस हैं, ठीक है। इस चीज़ को प्रूव किया कि ये हेट्रोजाइगस हैं और इसने डोमिनेंट और रिसेसिव को प्रूव करने के लिए Mendel ने क्या किया कि एफ वन को आपस में क्रॉस करवा दिया सेल्फ फर्टिलाइज।
ठीक है,
एफ वन को एफ वन के साथ जब हम क्रॉस करवाएंगे तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा, देखिए हमारे पास एक है कैपिटल आर स्मॉल आर, दूसरी भी हमारे पास क्या है कैपिटल आर स्मॉल आर, क्योंकि हमने एफ वन को एफ वन के साथ क्रॉस करवाया है, ठीक है। तो हमारे पास फर्स्ट एक प्लांट कौन सा प्रोड्यूस हो रहा है, capital R capital R capital R small R capital R small R and small R small R. इसमें क्या हुआ कि तीन हमारे पास राउंड प्रोड्यूस हुए और एक जो प्लांट था वो रिंकल्ड प्रोड्यूस हुआ। तो Mendel ने हमें क्या कहा कि during gamete formation genes of each pair get segregate from each other.
ठीक है,
Half statement मैंने अभी बोली है कि Mendel ने कहा कि जब gametes बनते हैं, ठीक है, gametes मियोसिस जब होती है, मेल हो या फीमेल हो, उसमें जब gametes बनते हैं तो क्रोमोसोम्स हाफ रह जाते हैं, ठीक है। मीन्स एक, एक उसका पार्ट जाता है, एक नहीं जाता, ठीक है, जब gametes फॉर्मेशन होती है। तो Mendel ने कहा कि gametes की जब फॉर्मेशन होती है तो हर जीन का जो पेयर है ये segregate होता है, ठीक है। Segregate मीन सेपरेट होता है, मींस ये वाले जो एक क्रोमोसोम है ये इस तरह सेपरेट होगा, ये एक gamete में जाएगा, ये दूसरे gamete में जाएगा, ठीक है। तो Mendel का स्टेटमेंट क्या था, During gamete formations, genes of each pair get segregate from each other and each gamete get a single gene from each pair. कि हर gamete सिर्फ सिंगल जीन, अब एक जो जीन है उसके पेयर है ना, और हमारे अंदर एक जीन्स के पेयर्स की फॉर्म में प्रेजेंट है, लेकिन जब हमारे सेल्स में मियोसिस होगी तो वो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ रह जाएंगे, ठीक है। तो gametes में एक जीन ट्रांसफ़र होगी, ठीक है, एक जीन जाएगी। तो नेक्स्ट स्टेटमेंट उसकी क्या थी, नेक्स्ट लाइन हमारे पास Mendel law of segregation की क्या है, when male and female gametes fuse, ठीक है, unite, then again offsprings get the genes in, in the form of pair. Means एक जो मदर से आ रही है, ठीक है, एक फादर से आ रहा है gamete, एग मदर से आ रहा है और जो sperm है वो फादर से आ रहा है। तो ये दोनों जब फ्यूज़ होंगे तो फ्यूज़ होंगे तो दोबारा जो जीन्स हैं वो पेयर की फॉर्म में हो जाएंगी। अ, तो Mendel law of segregation जो Mendel ने हमें पेश किया उसकी फुल स्टेटमेंट क्या है, when gametes formed, genes of each pair get segregate from each other and each gamete contain only one gene. Again, when ma-, male and female gametes fuse or unite, then the resulting offsprings get again gene in the form of pair. This is called a Mendel law of segregation. ठीक है, Mendel ने अपने इस एक्सपेरिमेंट से परफॉर्म किया, इस एक्सपेरिमेंट से हमें ये प्रूव करके दिखाया कि जीन्स जो हैं वो पहले सेपरेट होती हैं, ठीक है, और ये सेपरेट होना यानी segregate होती हैं, और फिर जब दोबारा दोनों के gametes आपस में मिलते हैं तो दोबारा जीन्स जो हैं वो इकट्ठी हो जाती हैं और ये अपना एक्सप्रेशन शो करती हैं। कुछ जीन्स जो हैं वो डोमिनेंट हैं, कुछ रिसेसिव हैं। जो डोमिनेंट, अगर डोमिनेंट alleles में से एक भी allele जीन्स के दोनों उस पेयर्स में से एक भी allele अगर किसी एक gamete में चली जाती है तो वो अपना, अपना जो वो एक्सप्रेशन है वो शो कर देती है। तो डोमिनेंट होने की वजह से सारे राउंड्स थे फर्स्ट में, और दूसरे में हमारे पास जब पूरा दोनों रिसेसिव जीन्स जब दोनों एक जैसी होंगी, होमोजाइगस कंडीशन में होंगी, तब वो जीन एक्सप्रेस होती है, ठीक है, वरना रिसेसिव जीन्स कभी भी एक्सप्रेस नहीं होगी अगर उसके साथ सिर्फ एक जीन जो है वो डोमिनेंट आ गई है तो। तो this is called a Mendel law of segregation. Hope so students आपको समझ आ गया होगा।